नमस्कार, मैं amit bhobhia. दोस्तों, आज हम बात करेंगे pearl farming के बारे में, यानी कि मोतियों की खेती के बारे में। कभी कहा जाता था कि समंदर के अंदर गहरा कूदना पड़ता है तब जाकर कोई सीप मिलती है और तब जाकर शायद उसमें से आपको moti मिलता है, लेकिन आजकल moti की भी खेती होने लगी है। लेकिन पिछले कुछ लंबे टाइम से भारत में खेती जरूर हो रही है, लेकिन ये देखा जा रहा है कि बहुत से ऐसे किसान हैं जो नए-नए pearl की खेती शुरू करते हैं और उसके बाद में घाटे में चले जाते हैं। और मजे की बात तो यह है कि बहुत से ऐसे किसान हैं जो pearl की खेती करते हैं, जितना माल हार्वेस्ट करते हैं उससे दोगुना पैसा कमा लेते हैं। मतलब एक लाख रुपए का माल मान लो उन्होंने हार्वेस्ट किया और उसकी बाजार में एक लाख ही कीमत मिली, लेकिन वो एक लाख और ज्यादा कमा लेते हैं। अब आप कहेंगे कि ऐसी पागलों जैसी बातें क्यों कर रहा हूं, तो पागलों वाली बातें नहीं कर रहा हूं, ऐसा ही हो रहा है। इसी वजह से हमारे बहुत से किसान साथियों को घाटे लग रहे हैं। उस घाटे को आज मैं आपको समझाता हूं। जिन भाइयों को ये नहीं पता कि pearl की खेती कैसे होती है, तो हमारी एक वीडियो है कुछ ऐसे थंबनेल वाली, वो जाकर देख लीजिएगा, उसमें विस्तार से हर चीज की जानकारी दी है। लेकिन आज हमारा मेन मकसद ये जानने का है कि किसी फार्मर को जो नया नया pearl का काम शुरू करता है, यानी moti की खेती के लिए सीप पालता है, उसका काम शुरू करता है, उसको घाटा कैसे लगता है। दरअसल दिक्कत यह है कि pearl की खेती मान लीजिए कि एक प्रकार से डॉक्टर की पढ़ाई है। सीप डालना है, सीप के अंदर जब न्यूक्लियस डालना है तब आपको प्रॉपर उसकी सर्जरी करनी होगी, जो डिजाइन देना है उस डिजाइन का डालना होगा। और इसी के साथ साथ कुछ टेक्निकल चीजें हैं, जैसे डिसॉल्व ऑक्सीजन जो है वो चार पीपीएम से नीचे नहीं जानी चाहिए, आपकी सीप डिप्रेशन में चली जाएगी। जैसे पीएच वैल्यू जो है वो छह से आठ के बीच में रहनी चाहिए, इससे ऊपर नीचे नहीं होनी चाहिए। जैसे टीडीएस जो है वो जीरो से हजार के बीच में रहना चाहिए, इससे हजार से ऊपर नहीं जाना चाहिए, मतलब हजार से जितना कम है उतना अच्छा है। जैसे अमोनिया को जांचने वाली किट का इस्तेमाल आपको करना आना चाहिए। टेम्परेचर 25 डिग्री से 30 डिग्री के बीच में मेंटेन करना आपको आना चाहिए। इसी के साथ साथ आपको सब्र होना चाहिए, क्योंकि इसकी खेती के अंदर लगभग डेढ़ साल दो साल एक एक हार्वेस्टिंग को, अच्छी हार्वेस्टिंग अगर आप लेनी है तो एक एक डेढ़ से डेढ़ साल आपको लग जाता है। तो कुल मिलाकर बात यह है कि अब घाटा कहां पे लगता है, इसको समझते हैं। होता क्या है, मैं यूट्यूब पे आया, मैं एक किसान हूं या फिर कोई यूट्यूबर है, वो किसी किसान के पास गया भर भर के लंबी चौड़ी उसने बातें बताई, जी दो सौ रुपये का बिक जाता है, इस तरह से तैयार होता है, कुछ करना भी नहीं पड़ता, एक बार होदी बना दी, उसके अंदर pearl छोड़ दी, ये पूरे टाइम उसके अंदर रही, साल डेढ़ साल बाद हमने इसको देखा, हमने इसमें से pearl निकाली और जो है pearl को खोला तो उसमें moti तैयार था। moti का तो आप जानते ही हैं, अनमोल ही होते हैं, बहुत बाज़ार में इंटरनेशनल मार्केट में मांग है, ये सब मतलब जहान का ज्ञान जो है वो पेल दिया जाता है। और अंत में ये कह दिया जाता है कि किसी भी किसान भाई को अगर moti की खेती करनी है तो हमसे संपर्क करें, हम भाई के यहाँ पे सीप भी पहुंचा देंगे, हम भाई के यहाँ पे moti की पूरी व्यवस्था भी करवा देंगे, खाने पीने का जो है वो भी हमारी कंपनी बनाती है, वो भी हम दे देंगे। इस तरह से आपके सामने एक pearl के बारे में कहानी रखी जाती है, लेकिन रियलिटी कुछ और है। रियलिटी ये है कि जितने भी farmers हैं जिन्होंने ट्रेनिंग सेंटर इनके बना रखे हैं, वो farmers क्या कर रहे हैं, वो उन ट्रेनिंग सेंटर के बहाने खुद का सीप का काम कर रहे हैं, यानी सीप बेचने का, न्यूक्लियस बेचने का, वो सारा काम कर रहे हैं, खुद का फीड बेचने का, खुद की एक फीस रख लेते हैं, वो फीस लेने का, यानी उन्होंने एक इंस्टीट्यूशन बना लिया है। और वो ऐसा इंस्टीट्यूशन है ना इसमें कोई बड़ी रिसर्च है, ना कोई ज़्यादा नॉलेज वाले लोग हैं। इसलिए जो farmers गवर्नमेंट के इंस्टीट्यूट से प्रॉपर जानकारी लेता है, किसी सीप का काम करने वाले व्यक्ति के साथ एक या दो सीजन रुकता है, वो व्यक्ति तो कामयाब हो जाता है इस काम में, बाकी के इसके अंदर कामयाब नहीं होते। और सबसे बड़ी दिक्कत की बात यह है कि आज के टाइम में moti में और प्लास्टिक वाले moti में अंतर ढूंढना मुश्किल हो गया है इस नए जमाने में, आर्टिफिशियल के जमाने में। आजकल कान में कंगन हो तो पता नहीं लगता कि ये नकली है या असली है। तो ऐसी स्थिति के अंदर आप लोगों को ये नहीं पता लगता कि आप बेचें कहां पर, यानी आपके पास माल अगर तैयार हो भी गया तो आपको ये नहीं पता चलेगा कि हमें इसे सेल कहां पे करना है, मार्केट कहां पे है। तो इसलिए वो लोग आपको ये ऑफर देते हैं कि आप हमारे यहाँ ले आना, ए ग्रेड का माल ऐसे लेंगे, बी ग्रेड का ऐसे, सी ग्रेड का ऐसे, और आखिर में जब आप लेके जाते हैं तो लगभग माल को बी या सी ग्रेड बता दिया जाता है। खैर, अब आप लोगों को मैं बता दूं कि आपको अगर pearl की खेती करनी है तो सच में मुनाफा बहुत है, ऐसा नहीं है कि मुनाफा नहीं है, मुनाफा है, लेकिन आप अपने ट्रेनर्स या जो farmers आपको ये करवाने के लिए प्रोत्साहन देते हैं, कहते हैं कि हाँ हाँ करो, हम तुम्हारे साथ हैं, वो आपका मुनाफा छीन के ले जाते हैं। इसलिए जिन भी नए युवाओं को इसकी खेती करनी है, काम करना है, वो प्रॉपर भारत सरकार के जो इंस्टीट्यूट बने हुए हैं वहां पर ट्रेनिंग लें। इसी के साथ साथ जो फार्मर पहले से काम कर रहा है उसके यहाँ बेशक आपको नौकरी करनी पड़ जाए, कम से कम छः सात महीने का या फिर एक हार्वेस्टिंग तक का आप उसके पास एक्सपीरियंस लें और उसी के बाद pearl farming यानी moti की खेती में उतरें। वरना इतने दलाल घूम रहे हैं, इतने दलाल घूम रहे हैं। और मैं तो यूट्यूब वालों से भी कहना चाहूंगा, कि इधर जाके उधर जाके इतनों लोगों को प्रमोट कर दिया आप लोगों ने कि वो आज के टाइम में फटाक से नंबर दे देते हैं और फिर किसान भाई उनको फ़ोन कर करके हाँ भाई अब बीज भिजवा देना, ये भिजवा देना, और वो जहान का पैसा जो है उनका खर्च करवा देते हैं। खैर, मुझे उम्मीद है कि आप जो चीज़ मैं बताना चाह रहा था वो समझ गए होंगे। और मेरी तो यही रिक्वेस्ट है, चाहे मैं अभी तक तो चलो बाहर नहीं जाता हूँ मैं फार्मर्स के पास इस तरह की बात करने, लेकिन अगर किसी के पास जाऊं भी तो भी मेरा ये विश्वास मान के चलना कि आपको भारत सरकार के वैज्ञानिकों पर, पढ़े लिखे लोगों पर और एक्सपीरियंस पर, सबसे बड़ी बात खुद के एक्सपीरियंस पर, मतलब खुद को उनके यहाँ काम करके खुद जो एक्सपीरियंस लो उससे आपको pearl farming के अंदर घुसना है, डायरेक्ट नहीं घुसना है। खैर, देखते रहिए ABC India.